नमस्कार, मैं डॉक्टर अजीत भारती आज फिर आपके लिए हिंदी विषय के अंतर्गत NCERT CBSE board class 10th Hindi course बा और स्पर्श भाग दो, इसके अंतर्गत हम आज पाठ कर चले हम फ़िदा, ये क्या कविता का नाम है और ये किस, इसके वो कवि कौन है, कैफी आजमी। ठीक, तो इस पाठ का हम आज क्या लेकर आए हैं, सारांश, जिसको हम अंग्रेजी में समरी भी कहते हैं। तो चलो फिर शुरू करते हैं। तो देखो, उससे पहले हम ये जान लेते हैं कि जो ये कर चले हम फ़िदा, ये जो कविता है, कविता में सैनिकों के बलिदान की गौरव गाथा है। ठीक है, वैसे ये कविता पर जो हकीकत फिल्म बनी थी उसमें ये इसी सर, वो शीर्षक पर गाना भी लिखा गया था। ठीक है, वही गा, गाना ही है जिसको हम कविता भी कह सकते हैं। तो बहुत पॉपुलर ये कविता है। तो इसका सारांश कुछ इस प्रकार रहेगा। एक सैनिक देश के लिए बलिदान होते समय अपने दूसरे साथियों से कहता है कि हम तो देश की रक्षा करते हुए अपने प्राणों का बलिदान करके इस संसार से जा रहे हैं। अब यह देश तुम्हारे हवाले है, अब तुम ही इसकी रक्षा करना। शत्रुओं से लड़ते लड़ते हमारी सांस रुकने लगी थी, नाड़ी ठंड से जमने लगी थी, फिर भी हम बर्फीली सीमाओं पर आगे बढ़ते चले गए। हमारे कदम नहीं रुके। अगर देश की रक्षा करते हुए हमारे सिर कट भी गए तो हमें इसका कोई दुख नहीं है। हमें तो गर्व है कि हमने आखिरी सांस तक हिमालय का सिर झुकने नहीं दिया। मरते समय भी मेरे अंदर बलिदान का जो जोश कम नहीं हुआ। अब कुर्बान होकर इस संसार से जा रहे हैं। अब इस देश की जिम्मेदारी तुम्हारे हाथ में है, अतः तुम इसकी रक्षा करना। फिर देखो आगे कवि कहता है कि आगे बलिदानी सैनिक अपने दूसरे सैनिक साथियों से कहता है, क्या कहता है कि जीने के तो हमें मौके बार बार मिलेंगे, लेकिन देश पर बलिदान होने का शुभ अवसर कभी कभी ही आता है। आज तुम्हारे लिए बलिदान का यह अच्छा अवसर आया है। इस समय जो सैनिक अपने दुश्मनों से लड़ते हुए खून नहीं बहाएगा तो ऐसे सैनिक का देश के प्रति प्रेम कैसा है, बेकार है। आज देश की धरती ही तुम्हारे लिए दुल्हन बनी है, तुम्हें इसकी रक्षा करनी है। अब यह देश तुम्हारे हवाले है, अपनी धरती माँ की रक्षा के लिए बलिदान के रास्ते पर चलो। फिर आगे कवि क्या कहते हैं कि बलिदानी सैनिक अपने दूसरे सैनिक साथियों से कहता है कि हे मेरे सैनिक साथियों, हमने देश के लिए कुर्बानियां दी हैं। बलिदान का मार्ग कभी खून सूना नहीं होना चाहिए। देश पर बलिदान होने वाले सैनिकों के नए नए समूह तैयार होते रहने चाहिए।
उन्हें आगे आते रहना चाहिए। एक बार हमने यह संघर्ष और बलिदान का उत्सव मना लिया तो फिर अगला उत्सव जीत का ही होगा। आज ज़िंदगी आगे बढ़कर मौत को गले से लगा रही है। मेरे साथियों, देश के लिए बलिदान होने का मौका आया। तुम मरने के लिए तैयार हो जाओ। हम तो बलिदान करके दुनिया से जा रहे हैं। अब यह देश तुम्हारे हवाले छोड़कर जा रहे हैं। इसे दुश्मनों से बचा कर रखना। फिर वो आगे कहते हैं कि देश के लिए बलिदान करने वाला सैनिक अपने दूसरे जीवित साथियों से कहता है कि मेरे सैनिक मित्रों, तुम अपने लहू लहू का अर्थ है खून, से धरती पर एक रेखा रेखा खींच दो, जिससे हमारी सीमा के अंदर फिर से कोई रावण न घुस पाए। अगर कोई शत्रु हम पर हमला करता है तो उसके हाथ तोड़ देना। हमें सावधान रहना, जिससे कोई दुश्मन सीता के दामन पर हाथ न लगा पाए। इसके तुम ही राम हो और तुम ही इसके लक्ष्मण हो। अपने आप को पहचानो, तुम ही देश के रक्षक हो, रखवाले हो। अब हम यह देश तुम्हें सौंप कर इस संसार से जा रहे हैं। अब तुम ही इसकी रक्षा करना। तो इस प्रकार ये आपका जो पाठ की समरी थी वो समाप्त हो गई। इसको हम डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट होगा यहाँ पर, है ना? ये जो डब्ल्यू दिया है यहाँ पर, ये W W dot Hindi Bharti dot in पर भी इसको हम सर्च कर सकते हैं, वहाँ पर ये आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। तो ये आपके सामने हमने कम समय में कर चले हम फ़िदा, जो कविता है कैफी आजमी की गीत भी है ये हकीकत फ़िल्म का प्रस्तुत किया। अगर इससे संबंधित किसी प्रकार का कोई डाउट हो, प्रश्न हो, तो हमें कमेंट करके बताइएगा। और भी अगर हिंदी विषय पर कोई आपको कंटेंट चाहिए या कोई समस्या हो रही हो तो वो भी हमें लिखकर भेज सकते हैं। तो फिर आज के लिए इतना ही। अब हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।